हलो दोस्तो आप सभी का मेरी छोटी सीरह सोई में स्वागत है मेरा नाम सरबिला है और आज हम बनाने जा रहे हैं वेज बर्गर ये छोटे हो या बड़े सभी को बहुत पसंद आते हैं और हम बार बार मार्केट में जाके तो खा नहीं सकते क्योंकि काफी जादा कॉसली आते हैं यह तो आप घर पे ही आराम से नॉर्मल सी चीजों के साथ बना सकते हैं आप देख सकते हैं कितना अच्छा बना है तो मेरे वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखे अब चलिए बनाते हैं वेज बर्गर बनाने के लिए मैंने यहां पर लिया है चार मीडियम साइज इसके आलो जिससे उबाल की अच्छे से छिल लिया है ठंडा कर लिया है इसी के साथ मैं ले रही हूं यहां पे एक चम्मच पोहा जिसे हम पानी में सोक कर लेंगे इसके जगह पे आप पके हुए चावल का भी यूज कर सकते हैं वो अच्छे से मसाले को बाइंड करता है इ इसके साथ मैं ले रही हूं व्रेड क्रम्स आप इन सभी को ले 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 तो अब हम कुछ मसालों को पहले से रेडी कर लेते हैं तो मैंने यहां पे लिया है कटोरी और इसमें मैं आट कर रही हूं धनिया पौडर आधा छोटा चम्मच अब देख सकते हैं उसी के साथ मैं डा लाल मिर्च पॉर्डर 15 जीरत चोटा च्मत यहां जीरा पॉर्डर 14 चोटा च्माच एOST पॉड़ा साम और राव शो कर सकते हैं ET यहां पर मैंने एक पैन लिया था इसमें चमत तेल डालके अच्छे से गरम कर लिया था और इसमें एक चोथा चोटा चमत जीरा डाली हूं इसे तरकने के बाद मैं इसमें डारी हमारे कटे हुए मिक्स वेजिटेबल और इसे हम अच्छे से भून लेंगे फ्लेम को आप मीड डालने के बाद भी इसे मिक्स कर लें और मिक्स करने के बाद हम इसमें हमारे मसाले जो मिक्स किये थे हमने उसे हम इसमें डाल देंगे इस तरीके से इसे भी मिक्स कर लिए एक मिनिट के लिए उसके बाद हम इसमें आलू डालेंगे हमारे और उसके साथ पोह डालेंगे उस तो पीटि बनाने से कहले, इसके लिए हम एक बैटर करेंगर इसके लिए दिया तिन चमच मेंद़ा, एक चमच कॉनफलार, टेश्ट के कॉर्डिंग नमक और ठोड़ी सी हरा धुनिया, और इन सब को मिक्स करके हम एक बैटर एड़ी करेंगे, जो बहुत जादा पतला भी नह हो गा arada 7 घंटा मैंने यहां पर अपना मसालं ले लिया है बेड क्रम्स ले लिया है अब इसको हम पेटी का सेफ देंगे अपस तरीके से कि इसमें डीप करें पहले उसके बाद इसके उपर ब्रेड करम लगाए आप देख सकते हैं इसे साइट रख दे Isī तरीके संब बना के फ्रीजर में चोर करके रख सकते घंबन करें आप उसे मुझे खा सकते हैं तो तो अब हमने पैटी k Mater तो उसके लिए मैंने यहां पर एक पैन लिया था उसमें तेल डाला था उसमें बटर भी डाला है और इसे अच्छे से गर्म कर लिया है गर्म करने के बाद मैं इसमें हमारे बनाये हुए टिक्की डालूंगी आप इसमें फ्लेम को लोर टू मिडियम रखे हाई ना रखे और प्लटते हुए आप इसे बना ले हमें एकदम गोल्डन क्रिस्पी होने तक पकाना है इसमें दो से तीन मिनट आपको लगेगा और इसे बना के आप साइड रखे तो अब मैंने उसी पैन को दुबारा से ले लिया है और इसमें डाला है बटर और बन को मैं बीच से कट करके इस तरीके से इसे सेक रही हूँ आप चाहे तो तवा का भी उस कर सकते हैं और अगर आपको बिना सेका हुआ बंच पसंद है तो आप इसे पूरी तरीके से स्किप कर सकते हैं अब मैं इसे साइड रख लूँगी दोस्तों हमने सभी चीजों को रेडी करके यहां पे ले लि हूँ और आप देख सकते हमारा पेटी जो है कितना जादा क्रिस्पी बना है उपर से बहुत ही अच्छा है यह अब इसे आप इस तरीके से इसके उपर रख दें अच्छे से दबा के और उसके बाद में हम इस पर डालेंगे हमारा चीज की स्लाइस है तो डालिए नहीं तो उसके बाद में इसके उपर डार्यू अच्छा एक चमच भरके मयोनीज मयोनीज नहीं अब चीज नहीं होगा तो बर्गर का मज़ा ही नहीं आएगा तो आप देख सकते ही कितना अच्छा हमारा बर्गर बनके रेडी हुआ है इसे तरीके से बनाईए और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होतो लाइक जरूर करें कमेंट जरूर करें सब्सक्राइब करना ना भूलें अब बेल आकन को भी जरूर दबा लें जिससे मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलें